तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज आप लोगों की एक रीजनिंग की क्लास आई है। आज से पहले मैंने रीजनिंग की सिर्फ एक ही क्लास कराई थी, वो है कैलेंडर वाला टॉपिक। जिसने भी वो कैलेंडर वाला टॉपिक नहीं देखा है उसको आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। प्लेलिस्ट में रीजनिंग कैलेंडर कुछ लिखा होगा, मैंने टॉपिक बनाया था फोल्डर, उसको देख लेना, क्योंकि एक क्वेश्चन तो कैलेंडर से आता ही आता है। आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाइए, अगर वहाँ रीजनिंग होगी तो ठीक है। आप लोअर पीसीएस में जाएंगे वहाँ कैलेंडर का क्वेश्चन दिखेगा, आप अपर पीसीएस में जाएंगे वहाँ दिखेगा, आप बीडीओ वीपीडीओ पटवारी लेखपाल कहीं ना कहीं आपको ये दिखता ही रहेगा कैलेंडर का क्वेश्चन। और उसी का समकक्ष उसी का भाई घड़ी, यानी दो तीन चैप्टर ऐसे हैं रीजनिंग के जहां से क्वेश्चन आते ही आते हैं और ये थोड़ा सा ट्रिकी चैप्टर है, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को ये बहुत बेहतर तरीके से मैं समझा सकूं और आपका एग्जाम में क्वेश्चन गलत ना हो। इसके दो पार्ट आएंगे, एक आज एक कल, ठीक है। इन दो दिनों में आपकी जो ये क्लास है यानी रीजनिंग की क्लास होगी, ये आपकी अच्छी खासी तरीके से क्या हो जाएगी, तैयार हो जाएगी दोनों टॉपिक, फिर आपका यहाँ से क्वेश्चन गलत होने से रहा, ठीक है। इसके दो पार्ट आएंगे। अब देखिए कई सेक्शन ऐसे हैं जो हम लोग ऑलरेडी छू रहे हैं, यानी हम लोगों ने क्या देखा, कंप्यूटर की 10 क्लासेस लगभग करा दिए, तो 8 से 10 क्लासेज आपकी वीडियो वीपीडीओ तक उसकी और आएंगी, क्योंकि कंप्यूटर का जो पोर्शन है वो कनिष्ठ सहायक की दृष्टि से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना वीपीडीओ के लिए है, क्योंकि वीपीडीओ में सिलेबस ओपन करके दिया है। अब कनिष्ठ सहायक में कितने कंप्यूटर के क्वेश्चन आ सकते हैं नहीं आ सकते इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन हाँ वीडियो वीपीडीओ में जरूर कंप्यूटर के क्वेश्चन अच्छी खासी मात्रा में आपको दिखेंगे। रीजनिंग की बहुत से लोग डिमांड कर रहे थे और अभी देखो एक ही साथ हर किसी को मैं सेटिस्फाइड नहीं कर सकता हूँ, यानी सेटिस्फाइड नहीं करने का ये मतलब होता है कई लोग देखो अलग अलग समय पे अलग अलग डिमांड करते हैं। जैसे आप लोग खुद जानते हैं, मैं आप लोगों को अगर रीजनिंग पढ़ाऊँ, जिसकी रीजनिंग स्ट्रांग होगी वो तो कहेगा कि सर रीजनिंग मत पढ़ाओ, किसी भी साइट पे मिल जाएगा, कुछ भी मिल जाएगा, ये पढ़ाओ। आप लोगों से मैं माफ़ी चाहता हूँ, ऐसा बिल्कुल मत करना, क्योंकि मैं आप सबको साथ लेके चलना चाहता हूँ। क्योंकि अगर आपका जो पोर्शन स्ट्रांग है, अगर आप उससे ये कहोगे ये मत पढ़ाओ, ये हम ये कोई भी पढ़ा लेता है दूसरा, यानी हम दूसरी जगह से पढ़ लेंगे, या आप ये पढ़ाओ ये कहीं नहीं मिलता, ऐसा मत करना, ठीक है। आपके साथ हर कोई, अब देखो जिसकी रीजनिंग कमजोर है वो मुझसे ही तो उम्मीद लगाए बैठा है ना। कई लोग मुझसे उम्मीद लगाए हैं कि रीजनिंग करा दीजिए, रीजनिंग करा दीजिए, तो उन्हें भी देखना है, ठीक है। एक पक्षी न होके मल्टीपल सेक्टर यानी हर पक्ष को उसमें देखना है। अब देखिए कुछ नहीं करना है, सीधे रीजनिंग है, बहुत आसान। इसमें टाइप 7 टाइप के क्वेश्चन पूछता है, तो हम टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4 करेंगे, ठीक है। कुछ नहीं पढ़नी है थ्योरी वगैरह, सीधे सीधे क्वेश्चन लिख लो टाइप 1, क्योंकि आपका क्वेश्चन एग्जाम में आएगा और आपको एग्जाम में क्वेश्चन हल करना है, ठीक है। टाइप 1, इस टाइप के क्वेश्चन में हमेशा क्या पूछता है, कोण निकालना। क्या निकालना पूछेगा इसको, एंगल निकालना। क्या पूछेगा, घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच कोण निकालना। किसके बीच कोण निकालना, यानी टाइप 1 लिखो आप लोग हेडिंग, कोण निकालना। आपको सिर्फ सिर्फ क्या निकालना है इसमें, कोण निकालना है कि कैसे कोण निकाला जाता है, यानी एंगल क्या होता है ये। अब एग्जाम्पल पहले क्वेश्चन देख लीजिए, पहले क्वेश्चन समझिए फिर एग्जाम्पल लिखिए। दस बजकर दस मिनट में, दस बजकर दस मिनट में घड़ी की घंटे की सुई, ये घंटे की होती है मिनट की होती है आप लोग जानते हैं। दस बजकर दस मिनट में दस बजकर दस मिनट में क्या है, घंटे की सुई, ठीक है, घंटे व मिनट की सुई के बीच, मिनट की सुई के बीच कितना कोण होगा। ये क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। मिनट की सुई के बीच कितना कोण बनेगा, यानी कितने का क्या बनेगा, कोण बनेगा। सिंपल सी बात है, इस टाइप का कोई क्वेश्चन आता है ना, आप लोग जानते हैं। अब देखिए ये क्या कहना चाह रहा है, सपोज आपकी ये घड़ी है, ठीक है, ये बारह है, ये तीन है, ये क्या है आपका छः, ये नौ, तो दस कहाँ होता है, कहीं यहाँ होगा, और दस बज के दस मिनट मतलब घड़ी की सुई इस टाइप से होती है, आप लोग सब जानते हैं, ये दस बज के दस मिनट हुए। तो ये पूछ रहा है कि इसके बीच का एंगल कितना होगा। कुछ नहीं करना है भाई साहब, इसको बहुत आसानी से आप लोग कर लोगे। आपको क्या यार, क्या है बताओ, रीजनिंग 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 लगा रखी, किसान का बच्चा भी रीजनिंग सीख जाता है, जिसका नाम ही तर्क शक्ति है। अब आप कहोगे सर हमारे तो समझ में नहीं आता, कैसे कह रहे हो कि हम हम लोग समझ जाएंगे, तो मैं कह रहा हूँ ना समझ जाओगे, थोड़ा सा धैर्य रखो, सब समझ जाते हो। आपको क्या करना है, जो ये घंटे की सुई दी गई है, यानी कितना बजा है, दस बजा है, ठीक है, इसको आप क्या कर दोगे, सीधे तीस से गुणा कर दोगे। यानी हमेशा याद रखना, घंटे की सुई को किससे गुणा कर देना है, तीस से गुणा कर देना है, ठीक। दूसरा, जो आपको जितना मिनट की सुई दी होगी, कितना बजा है इसमें, दस बजा है ना, तो इसको आप जितना मिनट हुआ होगा उसको किससे गुणा कर दोगे, ग्यारह बट्टे दो से गुणा कर दोगे। ग्यारह बट्टे दो से इसको क्या कर दोगे, मिनट वाली सुई को गुणा कर दोगे जितना मिनट हुआ होगा। तो उसके बाद आपने कहा अब तो सर हमने कर दिया, तो मैं ये कह रहा हूं इसमें से क्या करना, बड़े वाले में से छोटा घटा देना, यानी जिसकी वैल्यू बड़ी आई हुई उसमें से छोटे को आप घटा देना। जैसे इसकी कुछ वैल्यू आएगी, इसकी वैल्यू, यानी दोनों का अंतर कर लेना, अंतर मतलब डिफरेंस यानी माइनस। आपको क्या करना है, आपने घंटे की सुई को तीस से गुणा कर दिया और उसके बाद उसमें आपने माइनस कर दिया, ग्यारह बट्टे दो से आपने मिनट वाली सुई को गुणा कर दिया, जो आंसर आएगा वही आपका एंगल हो जाएगा, ठीक है। बशर्ते आंसर किसी केस में अगर 180 से ज्यादा आ गया, यानी इसका आंसर इसको सॉल्व करने के बाद 180 से ज्यादा आता है तो उसको 360 में से कम कर देना है, ठीक है। तो लिखो यदि, यदि इसको घटाने के बाद, ठीक है, आंसर आपका, यदि आंसर 180 से ज्यादा, 180 से ज्यादा तो उसे, तो उसे 360 से माइनस कर देना, 360 से घटा देना, बस बन तो गया आपका काम। लोग इतना हल्का है, देखिए अब कौन नहीं सीखता है, किसान का बच्चा भी सीख जाएगा आप लोग कहेंगे। अब इसी का एग्जाम्पल ले लीजिए, मैंने कहा 30 को आप किससे गुणा कर दोगे, ये घंटे की सुई, घंटा कितना है 10 बजे है ना, तो 30 गुणा 10 करो, 30 गुणा 10, 10 है ना, तो कितना हो गया 300 हो गया। दूसरा मिनट की सुई को आप किससे गुणा करोगे, ग्यारह बट्टे दो, मिनट कितना हुआ है 10 बजे है, दस बज के दस मिनट, तो ग्यारह बट्टे दो गुणा दस कर दिया। अब इतना तो आता होगा ना, अगर ऊपर इंटू में होगा तो कैंसिल हो जाते हैं इस टाइप से, कुछ तो पड़ा होगा आपने, ये दस है, ठीक है, ग्यारह बट्टे दो गुना दस, ये कैंसिल हो जाते हैं अगर इंटू में होगा, इतना मैथ से तो आती होगी। दो से दस पाँच टाइम कैंसिल हो गया, पाँच से ग्यारह को गुणा करोगे ना आप, ग्यारह से पाँच को फिफ्टी फाइव हो गया, कितना हो गया फिफ्टी फाइव। तो आपने क्या करना है, सीधे सीधे दोनों का डिफरेंस कर देना है। थ्री हंड्रेड में से आप कितना कर दोगे, 55 को माइनस कर दोगे, दोनों को मैंने माइनस कर देना कहा। तो 300 में से अगर आप पैंतालीस ये घटाओगे, 55 घटाओगे तो आपका कितना आएगा, 245 आएगा, नहीं आएगा। अब मैंने क्या कहा, 245 आंसर नहीं होगा, यदि आंसर 180 से ज़्यादा आ गया, ये 180 से ज़्यादा आ गया तो इसको आप 360 में से घटा दोगे, तो लिखा तो है 360 में से घटा देना, तो घटा दो 360 में से, 360 में से 245 आपने क्या कर दिया, माइनस कर दिया। जैसे ही 245 माइनस किया तो आंसर कितना आ गया आपका, 345 और 15, 115 डिग्री आंसर आ गया। बताइए क्या है यार, अब ये तो चलो पहली बार था, मतलब आपसे कहा कि क्वेश्चन कर भाई, चल घड़ी के क्वेश्चन कर, एंगल निकालना, पहली बार था, जल्दी से नोट कर लिया आपने, तुरंत आ गया। अब क्या होता है, कोई भी चीज पहली बार में थोड़ा सा क्या लगती है, वो टफ लगती है, यानी जैसे जिसको नहीं आता होगा, ठीक है। अब आपने सीधे सीधे क्या करना है, आपने ये कर देना है, तीस को घंटे की सुई से माइनस कर देना है उसको, ग्यारह बट्टे दो को मिनट की सुई से, यही आपका एंगल होगा। इसको टोटल फॉर्मूला लिख दो। आंसर अगर 180 से प्लस है तो क्या कर दोगे, प्लस है तो 360 माइनस जो आपका आंसर आया है, यानी ये जो आंसर आया है, ठीक है, ये ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका फाइनल, फाइनल हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब क्वेश्चन अब मैं यहीं पे चेंज कर देता हूँ, आपको कितने हल्के से बताता हूँ। देखो छह बज के अट्ठावन मिनट लिख दिया मैंने यहाँ, मैंने कहा चल भाई बता छह बज के अट्ठावन मिनट में कितना होगा। आपने क्या किया, सर ने कहा था तीस से गुणा कर देना घंटे की सुई को, तीस गुणा छह, फटाफट छह तीन अठारह, वन एट्टी। आपने कहा कि सर ने कहा था मिनट की सुई को ग्यारह बट्टे दो से कर देना, मिनट है फिफ्टी एट, यानी ग्यारह बट्टे दो इंटू फिफ्टी एट, फिफ्टी एट से कितना हो गया, ट्वेंटी नाइन टाइम कैंसिल हो गया ना, उनतीस दूना अट्ठावन होता है, यानी ये ट्वेंटी नाइन हो गया। और ट्वेंटी नाइन को अगर आप इलेवन से इंटू करोगे तो ट्वेंटी नाइन को इलेवन से इंटू करते ही कितना आ जाएगा आपका, जल्दी से बताइए, वन हंड्रेड थ्री मतलब दो सौ कितना हो गया नब्बे, और उसमें ट्वेंटी नाइन जोड़ो कितना हो जाएगा तीन सौ उन्नीस, तो ये कितना आ गया आपका तीन सौ उन्नीस। फिर मैंने क्या कहा था, दोनों में से एक दूसरे को माइनस कर देना, तो आपने कहा था बड़े में से छोटा घटाओ, छोटे में से बड़ा घटाओ, आपका दोनों को डिफरेंस देखना है। तो तीन सौ उन्नीस में से एक सौ अस्सी अगर आप लोग जल्दी से घटाओगे तो कितना आ जाएगा आपका one hundred and thirty nine, one hundred and thirty nine answer आ गया। क्यों? क्योंकि एक सौ अस्सी से ज्यादा नहीं, एक सौ अस्सी से कम है। अगर मैंने कहा एक सौ अस्सी से ज्यादा आएगा ये, तब उसको तीन सौ साठ में से घटाओगे तब जाके, ठीक है। तो इसको कैल देखो मैं फटाफट कराता हूँ, फ्लो में कराता हूँ, कैलकुलेशन पे ध्यान मत देना, खुद सॉल्व करना, आपने ट्रिक पकड़नी है, आपका आंसर इतने में आ जाना चाहिए बस। अब मैं यहाँ अब इतना कैलकुलेशन करूँ, इंटू करूँ, मल्टीप्लाई करूँ, वो नहीं पकड़ना है आपने, आपने मेन थ्योरी पकड़नी है कि मेन कॉन्सेप्ट पकड़ना है कि इसमें से ये घटा देना है, अगर आंसर एक सौ अस्सी से ज़्यादा आएगा तो तीन सौ साठ में से उसको घटा देना, तो वन हंड्रेड एंड थर्टी नाइन ही आ रहा होगा शायद मेरे ख्याल से, ठीक है। चेक कर लेना जितना भी आ रहा है, क्योंकि कैलकुलेशन में ज़्यादा कोई वो भी कोई कैलकुलेशन में से मरता भी नहीं है, ये हो जाता है। देखो दो अट्ठावन ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन को इससे इंटू करो थ्री हंड्रेड एंड नाइनटीन, ठीक हो गया, उन दो सौ नब्बे, तीन सौ और उन्नीस, ठीक हो। और इन दोनों का गैप देखो, बीस ही हो गया, उनतालीस, ठीक हो गया, वन थर्टी नाइन, ठीक। अब जैसे इसी प्रकार से ये क्वेश्चन मैंने कहा, मैंने कहा चल बता भाई, एक बज के दस मिनट में इनके बीच का कोण कितना होगा, मतलब मैंने कहा कि बता इन दोनों के बीच का एंगल कितना होगा एक बज के दस मिनट में। आपने कहा सर क्या बात करते हो, मैं बताता हूँ, चल बता भाई क्या होता है। सर आपने कहा एक से गुणा कर देना, मैंने आपने कहा उसका माइनस करके ग्यारह बट्टे दो को जो इसका मिनट की दस से। सर अभी बताता हूँ, देखिए तीस से कम तीस माइनस ये पांच टाइम कट गया, ग्यारह पंचे पचपन, सर आ तो गया मेरा ये आंसर। चल भाई बता कितना आया, तीस में से पचपन घटाओ या पचपन में तीस घटाओ, आपको सिर्फ इसका गैप देखना है कि कितना हो रहा है, ट्वेंटी फाइव डिग्री आ गया, देखिए आंसर हो गया। अब किसी भी केस में रीजनिंग का क्वेश्चन अगर एंगल निकालना आ गया, सिंपल सा क्या करोगे, घंटे की सुई को 30 से गुणा कर दोगे, मिनट की सुई को ग्यारह बट्टे दो से गुणा कर दोगे, दोनों का गैप लिख दोगे, आंसर हो जाएगा। यदि 180 से ऊपर आंसर आएगा तो ये याद रखना कि उसको 360 में से घटाना है। यदि आंसर 180 से ऊपर आएगा इनको करने के बाद उसको 360 में से घटाना। काम वन, टाइप वन, ठीक है, completed by type one. Type two क्या लिखोगे, टाइप टू कोण निकालना आ गया आपको, ठीक है। मैंने कहा ना आपसे इसमें क्या कहते हैं, दो क्लासेज आएंगी आपकी। टाइप टू, टाइप टू में क्या करना है, सिंपल सी बात है। देखिए एक चीज बताना, एक जो सेकंड वाली सुई होती है, सेकंड वाली आपके पास घड़ी होती है ना, ये याद, याद रखना, एक सेकंड अगर घड़ी अपनी जगह से खिसक रही है, वो ऐसे टक करके ऐसे जाता है ना, तो ये सेकंड की ऐसे फिर ऐसे, जो ये एक सेकंड जाता है ना, इसमें छह डिग्री का कोण बनता है, हमेशा याद रखना, ठीक है। सेकंड वाली छह डिग्री का घुमाएगी एक सेकंड में। दूसरा मिनट की सुई आती है, अगर एक मिनट हो रहा तो वो एक मिनट कैसे होगा, जैसे ये है ना बारह में है, बारह से बारह दशमलव एक में जाने पे एक मिनट, मिनट वाली सुई ये भी छह डिग्री का कोण बनाती है। लेकिन अगर कोई घंटे की सुई है, अगर वो एक घंटा खिसक गई, एक घंटा खिसकने का मतलब बारह से वो एक में जाएगी ना, तो बारह से एक में जा रही है, अगर एक घंटा खिसकेगी तो वो तीस डिग्री का कोण बनाएगी। कैसे अभी बता दे वो, मैंने क्या कहा, सेकंड वाली सुई बार ये होता है ना बारह दशमलव एक, बारह दशमलव दो, बारह दशमलव तीन, बारह दशमलव चार, फिर एक आता है। सेकंड वाली एक सेकंड बारह से यहाँ पे पहुंचेगी, इतना ही जाएगी तो छह डिग्री बना। मिनट वाली एक सेकंड, एक मिनट जा रही तो यहीं पे तो पहुंचते ना, एक मिनट का मतलब यहीं पे तो होगा, दो मिनट यहाँ पे, तीन मिनट यहाँ पे, तो ये छह डिग्री ये बना, छह ये बना, छह ये बना, छह ये बना, लास्ट में छह ये, तो छह पंचे कितना होता है तीस, ठीक है। तो एक घंटे की सुई यहाँ एक घंटे होने में यहाँ पे नहीं जाती है, यहाँ पे नहीं जाती, एक घंटा होने में डायरेक्ट सुई यहाँ चले जाती है, तो उसमें इसने ये छह, ये छह, ये छह, ये छह, सब कवर कर लिया, तो छह पंचा तीस, तो एक घंटे में जो घंटे की सुई होती है वो तीस डिग्री का कोण बनाती है। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा, देखो आपसे क्वेश्चन पूछेगा 125 में, मतलब आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछता है, जैसे बा, एक सपोज लगा, लगा दिया आपसे 12 सेकंड में मिनट की सुई कितना कोण बनाएगी, आपसे क्वेश्चन पूछ दिया, ठीक है। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा, बारह सेकंड में किसकी सुई को कहा आपसे, बारह सेकंड में आ, मिनट की सुई, क्या लिखोगे आप, बारह सेकंड में मिनट की सुई, मिनट की सुई कितना कोण बनाएगी, आपसे ये क्वेश्चन पूछा, कितना कोण बनाएगी। अब आपसे कहा यार, आपने कहा सर ने बताया तो था कोण निकालना उसके टाइम के बीच, लेकिन सर ने क्या क्वेश्चन दे दिया, बारह सेकंड में मिनट की सुई कितना कोण बनाएगी। अब आपको पता है कि आपको बारह सेकंड नहीं पता, लेकिन आपको एक सेकंड पता है, एक मिनट पता है और एक घंटा पता है, ठीक है, सिंपल सी बात। आप लोग क्या करोगे, आपको सेकंड में पूछा है, इससे बड़ी वाली जो यूनिट होगी, सेकंड वाली पूछा है तो मिनट, मिनट वाला पूछा तो घंटा, ठीक है, ऐसे चलोगे, ऐसे चलोगे, ठीक, इस प्रकार से। आपसे कहा कि सेकंड वाला पूछा, आपने क्या कहा, जैसे ही सेकंड वाला पूछेगा आप इसके आगे वाले को लिख लेना। आप क्या करोगे, एक मिनट बराबर होता है छह डिग्री, आप इसके आगे वाला, जैसे सेकंड वाला पूछेगा आप ये लिख दोगे, मिनट लिखा होगा तो आप ये लिख दोगे, सिंपल सी बात, ठीक है। आपको सेकंड वाला है तो उससे आगे वाला लिख दिया, एक मिनट बराबर छह डिग्री। अब आपने कहा कि एक मिनट है छह डिग्री, सर ने बताया था, चलो सही हो गया, लेकिन ये एक मिनट में, लेकिन आपसे क्वेश्चन तो सेकंड पूछा है। अब आपको पता तो है इस मिनट के अंदर कुछ सेकंड छुपे होते हैं, कितने सेकंड होते हैं एक मिनट के अंदर, क्योंकि आपको ये पूछा है तो इसी में लाना है, इसको इसमें कन्वर्ट करना है, यानी ये मिनट की जगह सेकंड आना चाहिए। एक मिनट कहो या साठ सेकंड कहो, एक ही तो बात है मेरे भाई, ये छह डिग्री हो गया, ये तो उतना ही है, एक मिनट कहो या छह डिग्री साठ सेकंड कहो, ये तो सेम है, कोई दिक्कत है नहीं है। अब आपको पता है जब आपके पास पूरी वैल्यू होती है तो आप एक यूनिट की निकालते हो, एक यूनिट की निकालोगे तो ये क्या होता है, डिवाइड में चला जाता है, तो एक सेकंड में आ जाएगा आपका छह बट्टा साठ, ठीक है। और जितना पूछा उससे गुणा कर दो, बारह सेकंड में पूछा है तो बारह से गुणा कर दो, बारह सेकंड में पूछा है तो उसको बारह से गुणा कर दो, छह बट्टा साठ गुणा बारह हो गया, कितना हो गया, बारह से साठ कट जाएगा पांच टाइम, ठीक है, या छह से साठ कट जाएगा दस टाइम, जो भी करते हो आप लोग। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा, छह बट्टा पांच के समथिंग आएगा, ठीक है। ये देखो ये छह बट्टा पांच आएगा, कैसे आया छह बट्टा पांच, ये देखो छह से साठ कितने बार कटा, दस बार कैंसिल हुआ, और इस दस, अब ये अब आपको तो पता होगा दो से छह टाइम कैंसिल हो गया, दो से पांच टाइम कैंसिल हो गया, क्योंकि दो का जो डिवाइड करोगे छह बार डिवाइड होगा और दो से पांच बार, तो छह बट्टा पांच आ इसका आंसर आ गया, ठीक है। ऐसे ही दूसरा अगर आपसे पूछ जाए कि अट्ठाईस मिनट में घंटे की सुई कितना कोण बनाएगी, कितना घूमेगी, अट्ठाईस मिनट में, अगला क्वेश्चन है, ठीक है, घंटे की सुई, घंटे की सुई कितना कोण बनाएगी, कितना कोण, कितना मतलब ये कोण बनाएगी, कितना कोण घूमेगी, ठीक है। अब आपको पता है, अगर आपको तो पता है कि एक घंटे में तीस का बनाती है, लेकिन ये मिनट पूछा है, मैंने कहा जब वो पूछेगा उससे नीचे वाले को लिख देना, एक मिनट की मिनट वाला पूछा ना, आप ये लिख देना, आप ये लिख देना, एक घंटा बराबर साठ। फिर आपको पता है कि मिनट पूछा है तो उसको मिनट में कन्वर्ट कर दो, एक घंटा का हो या साठ मिनट को, एक ही बात तो है, साठ मिनट बराबर मतलब एक घंटे में तीस होता है, सॉरी हाँ, एक घंटे में तीस डिग्री होता है, और ये ये तीस ही रहेगा, ठीक, तीस डिग्री। अब आपको पता है कि मिनट आगे तीस, साठ मिनट बराबर तीस डिग्री, आपको पूछा अट्ठाईस मिनट, अट्ठाईस पूछा तो सबसे पहले एक मिनट लिखोगे, एक मिनट बराबर ये डिवाइड में चला जाएगा तीस बट्टे साठ, जितना पूछा उसको इंटू कर देना, तो अट्ठाईस मिनट में कितना घूमेगा, तीस बट्टा साठ इंटू ट्वेंटी एट। जब आप इसको कट फुट करोगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तीन से छः दो बार कैंसिल हो गया, दो से अट्ठाईस फोर्टीन टाइम कैंसिल हो गया, तो अट्ठाईस मिनट में फोर्टीन डिग्री का क्या घूमेगा, कोण घूमेगा घंटे के सुई में। इतना सिंपल है, बताइए। आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये पूछता है तो आप ये बराबर ये लिख देना, उतने मिनट में कितने ये होते हैं वो लिख देना, एक में बट्टा कर देना और जितने का पूछेगा उससे गुणा कर देना। ये आपका टाइप टू हो गया, ठीक है। इससे क्वेश्चन आने की संभावना कम रहती है टाइप टू से, टाइप वन से बहुत ज्यादा संभावना रहती है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, ठीक है। इसको करते रहना, जितना प्रैक्टिस हो, दिन भर लगे रहो, ठीक। टाइप नंबर थ्री अब आपका आता है, अब ध्यान से देना, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है और इससे क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। टाइप थ्री, टाइप थ्री क्या करना है आपको, जब घंटे व मिनट की सुई एक दूसरे को ओवरलैप करे या एक दूसरे के ऊपर या जीरो डिग्री का कोण बनाए, यानी कहने का मतलब है, देखो जैसे ये घड़ी है आपकी, ठीक है, ये घड़ी है, इस प्रकार से यहाँ तीन लिखा होता है, यहाँ बारह, यहाँ नौ, यहाँ छः, ये सुइयाँ होती है, इसमें एक घंटे की होती है, सपोज ये घंटे की है, ये मिनट की है, ये सेकंड की है। तो क्या कभी ऐसी कंडीशन आती होगी कि ये घंटे की सुई और मिनट की सुई एक दूसरे के ऊपर आ जाती होंगी, यानी ओवरलैप करती होंगी, बिल्कुल आती होंगी। जैसे सपोज तीन बज के पंद्रह मिनट है, तो तीन बज के पंद्रह मिनट में बताइए घड़ी की सुई कहाँ होगी, तीन के आसपास होगी। पंद्रह मिनट में कहाँ उसी के ऊपर होगी। तो तीन बज के पंद्रह मिनट में एक दूसरे को ओवरलैप किया नहीं किया, बिल्कुल किया। जैसे बारह बज के कुछ मिनट हो रहे हैं, बारह ठीक बारह बजे है, बारह बजे भी तो देखिए बारह बजे है और ये उसी के ऊपर हो जाएगी। दो बज के चालीस मिनट, जैसे कोई और भी हो सकता है, जैसे आठ बज के चालीस मिनट है तो आठ बज के चालीस में एक आठ के नौ के ऊपर होगी और एक आठ के ऊपर होगी, लेकिन उस टाइम ओवरलैप नहीं करेंगे। ओवरलैप कब करेंगे, एग्जैक्ट पॉइंट में वैल्यू आती है, ठीक है, मतलब एग्जैक्ट वाली वैल्यू। अब जैसे तीन बज के पंद्रह मिनट में एग्जैक्टली ओवरलैप नहीं करेंगे, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं कि ओवरलैप का मतलब वो किसी न किसी कंडीशन में दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होती है, कई बार आपने देखा होगा। तो ये क्वेश्चन ये पूछता है, टाइप थ्री में लिखना है आपको, जब घंटे व मिनट की सुई एक दूसरे के ओवरलैप करें या एक दूसरे के ऊपर हो या जीरो डिग्री का कोण बनाए, ठीक है। तो क्या लिखोगे, जब ये टाइप है हमारा, ठीक है, जब घंटे व मिनट की सुई ओवरलैप, ठीक है, ओवरलैप का मतलब होता है कि एक दूसरे के ऊपर है, ठीक है, ओवरलैप या एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर हो या जीरो डिग्री का कोण, या जीरो डिग्री कोण बनाए, वो समय पर, तब समय क्या होगा, तब समय क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछता है आपसे। यानी आपसे क्वेश्चन पूछेगा तीन बज के चार, तीन बजे और चार बजे के बीच किस समय दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी या किस समय दोनों के बीच जीरो डिग्री का कोण बनेगा, इस टाइप से क्वेश्चन पूछता है। जब क्वेश्चन करोगे तब आपके समझ आएगा। आपसे मैंने क्वेश्चन पूछ दिया, पहले इसको करने से पहले मैंने एक क्वेश्चन लिखा, दो से तीन बजे के बीच कब दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी, क्वेश्चन फॉर्म पे लिखो, दो से तीन बजे के बीच के बीच कब दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर, कब दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर या जीरो डिग्री का कोण, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर या जीरो डिग्री का कोण बनाएंगे या जीरो डिग्री कोण बनाएंगे। ये क्वेश्चन आपसे पूछ दिया कितने बजे होगा, ठीक है। अब देखिए दो से तीन बजे के बीच कोई ना कोई कंडीशन ऐसी आएगी ना कि घंटे की सुई भी और मिनट की सुई भी एक दूसरे के ऊपर आ जाए, बिल्कुल आएगी, वही टाइम पूछ रहा है, ये आपको ये देखना है। इससे पहले कि मैं आपको इसको शुरू करूं एक चीज आप लोग सीखिए। देखिए पहले इसको सीखने से पहले एक चीज आप लोग सुनिए, हमेशा याद रखना ये रफ वर्क है, ठीक है, आप लोग रफ में लिख लीजिए। हमेशा याद रखना एक घंटे में, एक घंटे का मतलब सपोज दो से तीन तक जा रहा है तो दो से तीन जाने में जो घंटे की सुई है पहले दो थी वो तीन पे पहुंच जाएगी और जो मिनट की सुई है वो तो चलती रही, ठीक है। एक घंटे में दोनों सुइयां एक बार ओवरलैप करती हैं, याद रखना। तो लिखो एक घंटे में एक बार ओवरलैप होता है, सिर्फ एक बार ऐसा कंडीशन होगी, एक टाइम ऐसा होगा जो एग्जैक्टली दोनों एक दूसरे के ऊपर होंगे, एक बार क्या होगा ओवरलैप होगा, यानी एक दूसरे के ऊपर, यानी जीरो डिग्री, ठीक है, एक बार ओवरलैप, ठीक है। बारह घंटे में ग्यारह बार होता है, बारह घंटे में ग्यारह बार एक दूसरे के ऊपर होंगी, और चौबीस घंटे यानी एक दिन में बाईस बार एक दूसरे के ऊपर होंगी। ये रफ वर्क है, ठीक है। अगर खाली कभी वन लाइनर पूछ दिया कि एक यानी चौबीस घंटों में कितनी बार घड़ी की सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी, तो बाईस बार, ये वन लाइनर के रूप में याद रखना है इसको, ठीक है। ये कैसे होता है खुद सोचिए। जब एक घंटा होता है, एक घंटा यानी बारह से एक तक सुई पहुंच गई, तो कोई ना कोई कंडीशन ऐसी आएगी ना जब दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी, बिल्कुल होंगी। लेकिन बारह घंटे में ग्यारह बार ही क्यों होता है? क्योंकि वो एक ऐसा होता है जो रिपीट हो जाता है, ठीक है। आप बारहवें घंटे को जब शुरुआत करोगे और जो एंड करोगे कोई ना कोई वहां पर रिपीट हो जाता है, इसलिए एक कम हो जाता है। और जब आप चौबीस घंटे करोगे तो दो बार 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 करके घूमना है ना, तो दो बार वो रिपीट हो जाता है, इसलिए दो कम कर देते हैं, बाईस बार, ठीक है। आपको सिर्फ ये याद रखना है। आपको ऐसा क्वेश्चन आ गया, अब आपसे मैंने कहा बता भाई इसका क्या होगा, आप वहां परेशान, आपके पसीने छूट रहे, पसीने नहीं छूटेंगे, ठंड आपको सर्द लग रही है, सर्द है, ठीक है, नाक को ऊपर को खींच रहे हो, सर्द लग रही है, हैंकी लेके आए हो, और होता ही है वो सर्द के, अब सर्दियों के टाइम में पेपर होगा तो सर्द तो लगेगी, कई लोगों को तो कोल्ड भी लग जाता है आपका, क्या कहते हैं जो मतलब शीत, शीत जो लहर होती है, शीत लहर चल रही है कहते हैं, ये वो होता है, ये पेपर है। यहाँ बेहोश नहीं होता है आदमी, यहाँ आत्मा परमात्मा के पास चले जाती है, क्योंकि बेहोश तो गर्मी का टाइम है ना, वो अलग चीज़ है। यहाँ आपको ये समझना है, आपने पहला वाला क्वेश्चन निकाला, एंगल निकालना। एंगल क्या था, दो के बीच तीस को आपने घंटे, तीस को आपने घंटे के सुई से गुणा किया, और मतलब घंटा जितना भी बजा होगा, और आपने मिनट वाली को किससे गुणा कर दिया, ग्यारह बट्टे दो से मिनट को कर दिया, और जो आया आपका वो आंसर आ गया। अगर एक सौ अस्सी से ऊपर आया तो उसको आप तीन सौ साठ में से माइनस कर देते हो, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। दूसरा टाइप आपसे मैंने कहा चल बता कि भाई जो जो सुई और वो हैं वो कितने, मतलब इतने में कितने का कोण बनाएंगे, वो आप सीधे समझ गए। ये क्वेश्चन आता है दो बट दो और तीन के बीच का कोण, दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर या ओवरलैप करेंगी, इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपसे पूछता है तो आपको क्या करना है, इसका आंसर लिखना है इधर, ठीक है। प्रारंभिक समय को क्या करोगे, प्रारंभिक समय यानी जो स्टार्टिंग टाइम है, प्रारंभिक समय को आप किससे गुणा कर दोगे, पांच से गुणा कर दोगे, आंख बंद करके। यानी दो और तीन के बीच स्टार्टिंग टाइम कौन हुआ, दो हुआ, तो प्रारंभिक समय को गुणा कर देना आपसे, आपने किससे, सीधे सीधे पांच से गुणा कर देना है, पहला स्टेप इसका, ठीक। सेकेंड स्टेप क्या होगा, जो आपको वैल्यू मिलेगी, यानी इसकी जो वैल्यू आएगी, यानी प्राप्त वैल्यू, यानी प्राप्त मान जिसको आप लोग हिंदी में कहते हैं, प्राप्त यानी गेन जो वैल्यू होती है, प्राप्त जो वैल्यू होगी उसको आप साठ बट्टे पचपन से गुणा कर दोगे। प्राप्त मान को साठ बट्टे पचपन से गुणा यानी मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो अब गुणा भाग तो आना ही चाहिए ना। अब मेरे कहने का क्या मतलब है, मैंने कहा कि दो से तीन बजे के बीच कब दोनों सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी। अब आंसर में हमेशा याद रखना तीन आगे अगर तीन बज के इतना मिनट नहीं होगा, याद रखना दो बजे से तीन बजे कह रहा है तो आगे वाला दो ही होगा, क्योंकि दो बज के कुछ मिनट, दो बज के कुछ मिनट ऐसे होगा ना, ऐसा नहीं कि तीन बज के पंद्रह मिनट करके आ रहे हो, वो तो तीन और चार के बीच हो गया फिर। तो ध्यान रखना इसको, प्रारंभिक समय को आपने पांच से गुणा कर दिया, करके कर दे दो पांच से गुणा, तो प्रारंभिक दो और तीन के बीच प्रारंभिक समय कौन है, दो, तो दो गुणा पांच कितना आया, दस आया। प्राप्त मान को, प्राप्त कितना आया दस, साठ बट्टे पांच पचपन से गुणा कर दो, कर देना भाई साठ बट्टे पचपन से गुणा, क्यों टेंशन लेता रहता है यार बता। तो तुरंत गुणा कर उसको प्राप्त मान को साठ बट्टे पचपन से, तो प्राप्त वैल्यू दस, इसको इंटू कर दिया साठ बट्टे पचपन से। अब आता है सॉल्व करने के बाद, अभी भी कहता हूं कैलकुलेशन में कोई मरा, आंसर आना चाहिए, नहीं मरा, ठीक है। आप कैसे करोगे, देखो ये इंटू में है, ऊपर नीचे कैंसिल हो जाते हैं और आपस में इंटू होते हैं, ठीक है। देखो ये पाँच से टू टाइम कैंसिल हुआ, फाइव टू जा टेन, और फाइव से इलेवन टाइम कैंसिल हो गया, ग्यारह पंचे पचपन, तो साठ दूना कितना आ गया एक सौ बीस बट्टे ग्यारह, ये वैल्यू आई। अब ऑप्शन में ऐसा दिया होगा तब तो ठीक है, ऑप्शन में आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसका मतलब दो बजकर एक सौ बीस बट्टे ग्यारह मिनट, ऐसा ऑप्शन दिया होगा तब तो ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं देता, वो आंसर क्या देता है, इतना सही इतना वाला। तो डिवाइड कर दो इसको, ग्यारह को 120 से मतलब में डिवाइड करोगे कितना आएगा, ग्यारह दसम एक सौ दस, यानी दस बार गया, ये 110 हो गया और नीचे दस बचा, ठीक है, इतना ही तो बचा। तो आप लोगों को पता है, अरे यार इधर देख लो ना, अगर इतना ही कंफ्यूज हो रहा है तो इधर देखो, ये डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है, ग्यारह एक सौ बीस कितना होगा, ग्यारह दसम एक सौ दस होता है, सब जानते हैं, तो कितना है बचा ये एक सौ बीस में एक सौ दस घटा दस बचा। ऐसे घुमा देना घड़ी को यहाँ से इस प्रकार से, पहली वैल्यू ये रखना, फिर ये रखना और इसको इससे डिवाइड कर देना, तो आंसर कितना आ जाएगा आपका। इसको बोलते हैं पेपर में ऐसे देता हो, पहले ये लिखता है दस सही, फिर दस उधर लिखेगा, फिर नीचे इसके ग्यारह कर देगा, ये आंसर हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, कौन कब ऐसा होगा, दो बजकर दो तो रहेगा ही रहेगा आगे, क्योंकि जो प्रारंभिक समय है इसका मिनट ये आ गया, ठीक है। दस सही दस बट्टा ग्यारह मिनट में दोनों सुइयां एक दूसरे को ओवरलैप करेंगी या दोनों एक दूसरे के बीच जीरो डिग्री का क्या बनाएंगी, कोण बनाएंगी। अब यार वहां ये मत कह के आना कि क्या क्या सर हम हमसे नहीं हो पाता, हम मैथ से नहीं सीख पाते हैं, हमें बहुत टफ लगती है, हमने तो कभी रीजनिंग की नहीं, हम तो आर्ट बैकग्राउंड के हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अभी भी कह रहा हूँ, इकोनॉमी हो, जियोग्राफी हो, हिस्ट्री हो, कुछ भी हो, रीजनिंग हो, किसानी ज्ञान है, किसान का बच्चा भी सीख जाता है, हर कोई सीख जाता है, तो आप क्यों नहीं सीख सकते हैं? कोशिश तो कीजिए आप सीखने की, तो ये आपका बन जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करना है। इसी प्रकार से एक डेमो क्वेश्चन दूसरा देता हूं। दो से तीन बजे की जगह मैंने लिख दिया आठ से नौ बजे के बीच, ठीक है। करते रहो दिन भर प्रैक्टिस, क्या दिक्कत है बताओ। आठ से नौ बजे के बीच, आठ से नौ बजे के बीच कितना कोण होगा। आपने क्या किया, प्रारंभिक समय को, प्रारंभिक समय जल्दी देख लीजिए कितना है, आठ बजे। ये देखना आठ से नौ बजे के बीच कब दोनों सुइयां, मैंने ये नहीं कहा कि दो, कब दोनों के बीच मतलब कितना कोण होगा। को अगर ये पूछता आठ से नौ बजे के बीच कितना कोण होता है तो टाइप वन याद रखना, तो तीस गुणा आठ, दूसरा आपने नौ गुणा ग्यारह बट्टे दो, इन दोनों की वैल्यू जो आई उसमें से माइनस कर देना, एक सौ अस्सी से ऊपर आएगी तो तीन सौ साठ में घटा देना। ये वो नहीं है, ये कह रहा है कि कब एक दूसरे के ऊपर होंगे या जीरो डिग्री का कोण बनाएंगे, ठीक है। तो आपने क्या किया, प्रारंभिक समय को पांच से, प्रारंभिक समय कितना है आठ, आठ गुणा पांच कर दिया आपने अच्छे बच्चों की तरह, एट वन से फोर्टी। दूसरा प्राप्त मान को, प्राप्त कितना है फोर्टी, साठ बट्टे पचपन से गुणा कर देना, इंटू साठ बट्टे पचपन, आ तो क्या वैल्यू, तो इसका आंसर कितना होगा आठ बजकर, आठ बजकर। अब लिखना है आपने इसकी वैल्यू निकालनी, कैसे निकालोगे देखो, पांच से कितने टाइम कटा कैंसिल, बहुत हल्की कैलकुलेशन आती है, ठीक है। एट फाइव जा फोर्टी और पांच से ग्यारह बार कटा, तो ये साठ और आठ कितना होगा, आठ से अड़तालीस, चार सौ अस्सी बट्टे कितना हो गया ग्यारह। डिवाइड कर दो इसको, चार सौ अस्सी को ग्यारह से डिवाइड करोगे, ऐसे कर देना पेपर में आप भी, क्या जा रहा है आपका ग्यारह को चार सौ अस्सी से, ठीक है। सबसे पहले ये वैल्यू लिखोगे, फिर ये, फिर ये, तो कितना होगा देखो, ग्यारह फोर जा फोर्टी फोर, ये फोर हुआ, ये जीरो आ गया यहाँ, तो ग्यारह इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, तो ये कितना आ गया सेवन, ठीक है। अब नहीं होगा तो ऐसे लिखोगे ऐसे, तो फोर्टी थ्री यानी आठ बजकर तैंतालीस सही सात बट्टा ग्यारह, सेवन बाई इलेवन, ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतने बजे इन दोनों के बीच एक दूसरे को क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे। अब करते रहो प्रैक्टिस जितना करते हो। तीन टाइप का क्वेश्चन हो गया, अब आता है आपका नेक्स्ट टाइप नंबर फोर, ठीक है। एक एक क्वेश्चन आपका वैल्यू रखता है और ये चीजें उतनी आज टफ है नहीं जितना आप लोगों ने इसको बना रखा है। अब लिख लीजिए आप टाइप नंबर फोर। अब एक बार जल्दी से टाइप तीन करने तक, टाइप मतलब करने तक क्विक रिवीजन करो, ठीक है। क्विक रिवीजन का मतलब क्या होता है, टाइप वन, टाइप वन में क्या था, ऐसे ही रफली लिखना है, ठीक है, बहुत भारी भरकम मत बनाना, सिर्फ एक पेज में आपका पूरा घड़ी खत्म हो जाना चाहिए। प्रैक्टिस मत करना घर पे, एक आध करना, बाकी एग्जाम में करना, क्योंकि प्रैक्टिस घर में करोगे लोड बढ़ा दोगे, एक आध बार करना बस। टाइप वन क्या था, कोण निकालना, कोण निकालना, कैसे किया आपने इसको, किया आपने 30 से किया घंटे की सुई वाले जितने में होगी, माइनस कर दिया आपने उसको ग्यारह बट्टे दो से मिनट की जितने में होगी, वो एंगल आ गया। यदि इसकी वैल्यू 180 से ज़्यादा आई, 180 प्लस हो तो हो तो आपने क्या किया, 360 में से इसको घटा दिया, यानी एंगल लिख रहा हूं मैं, जो भी आया माइनस ये एंगल आ गया, जितना भी आया था आपका 20 मतलब 210 315 जो भी आया था 180 से ज्यादा आने पे, तो उस टाइम फाइनल आंसर ये होगा, वरना फाइनल आंसर यहीं पे आ गया 180 से कम होने पे, ठीक है, पहली कंडीशन। दूसरा क्वेश्चन मैंने बताया था टाइप टू, टाइप नंबर टू, इसमें मैंने क्या कहा था, सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है कि जो एक सेकंड वाला है वो साठ छः डिग्री घूमता है एक सेकंड में, ठीक है। जो मिनट वाला होता है वो भी छः डिग्री घूमता है, लेकिन घंटे वाला जो होता है वो तीस डिग्री घूम जाता है एक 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 मतलब राउंड कंप्लीट करने में, ठीक है, तक घूमने में एक घंटे में। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, आपसे पूछेगा बारह सेकंड में कितने का एंगल बन बन रहा है, तो आपको पता है कि बड़े इससे आगे वाले को लिख दूंगा। आपने कहा एक मिनट में छः डिग्री, उसके बाद एक मिनट बराबर साठ होता है, तो साठ में छः डिग्री, एक में निकाल दोगे आप तो एक सेकंड में निकाल, ये सेकंड है, एक सेकंड में छह बट्टा साठ, जितने का पूछा उसको इंटू कर दोगे, ठीक है, इस प्रकार से। और टाइप थ्री मैंने पूछा, मैंने कहा कि प्रारंभिक समय को किससे गुणा कर दोगे, जब आपसे पूछेगा कब एक दूसरे के ऊपर होंगी या जीरो डिग्री का होगा, प्रारंभिक को पांच से, जो ये वैल्यू मिली इसको कितने साठ बट्टे पचपन से इंटू कर दोगे, उतना जो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये था आपका क्या टाइप नंबर थ्री। अब आज के दिन का आता है अंतिम क्वेश्चन टाइप नंबर फोर लिखो। अब देखो किसानी ज्ञान कितना आसान होता है। आपसे क्या कहेगा टाइप नंबर फोर में, मैंने क्या कहा टाइप सात है, ठीक है, बाकी टाइप तीन टाइप कल और इसके क्वेश्चन कल आपका ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, टाइप नंबर फोर। और रीजनिंग के ऐसी चैप्टर कराऊंगा जो इंपॉर्टेंट है पेपर में, जैसे कैलेंडर करा दिया घड़ी होगी, एक चैप्टर डायरेक्शन वाला दिशा निर्देश पूछता है, बाएं चला दाएं चला ये चला वो चला, फाइनल डायरेक्शन क्या है वो भी कर लेंगे, क्या क्या जा रहा है बताऊंगा में, ठीक है। टाइप नंबर फोर, इसमें क्या है आपको मिरर पर आधारित क्वेश्चन होंगे, यानी आपको मिरर यानी इमेज यानी दर्पण, मिरर जिसको बोलते हैं, उसका टाइम दिया होगा, रियल पूछेगा, रियल टाइम पूछेगा, दर्पण पे पूछेगा, यानी दर्पण पे आधारित प्रश्न लिखो, मिरर इमेज, ठीक है, दर्पण पर आधारित प्रश्न, दर्पण पर आधारित प्रश्न, टाइप नंबर फोर। इसमें क्या क्वेश्चन आपसे पूछता है, देखिए आपको दिया होगा रियल टाइम, रियल टाइम यानी वास्तविक समय इतना हुआ है कहेगा, रियल टाइम दिया होगा, दिया होगा, और मिरर टाइम यानी दर्पण पे, ठीक है, मिरर टाइम पूछेगा, मिरर टाइम क्या है कहेगा, तो आप क्या करोगे, मतलब तुरंत, ठीक है, दर्पण ही लिख लो, दर्पण टाइम पूछेगा आपसे, आप क्या करोगे तुरंत से इसको फटाक से जो आपको रियल टाइम दिया है और दर्पण टाइम पूछेगा, आपको आंसर जो इसका होगा आपका क्या होगा, तुरंत इसका आंसर आपको जो टाइम दिया है जैसा भी दिया है आप क्या करोगे ग्यारह डैश साठ यानी ग्यारह बज के साठ मिनट लिखोगे, ठीक है, बारह नहीं लिखोगे, इसको बारह ही बोलते हैं, बारह नहीं लिखना है, बारह दशमलव दो दो जीरो नहीं लगाने, ग्यारह बज के साठ लिखना है, इसमें माइनस कर देना है रियल टाइम जो दिया होगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। और इसी का एंटी उल्टा, ठीक है, इसी का अपोजिट, यदि रियल टाइम मतलब मेरे दर्पण टाइम दिया हो, दर्पण गिबन हो, ठीक है, और रियल पूछे, रियल क्या है कहेगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, ग्यारह साठ में से आप दर्पण के टाइम को घटा दोगे, दर्पण टाइम यानी समय आप क्या कर दोगे, इसमें माइनस कर दोगे। डेमो देख लेते हैं क्या है इसका भी, डेमो देखने में क्या जा रहा है बताओ। जैसे आपसे पूछा किसी घड़ी में, आप क्वेश्चन खुद लिखना, ठीक है, आप इसको प्रैक्टिस करते रहना, जल्दी इसको नोट करो, पहले मैं इसको इरेज भी करता हूँ, जल्दी से नोट करो, जल्दी आपने क्या करना है, नोट करना है, कर लिया होगा, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछेगा किसी घड़ी में नौ बजकर बारह मिनट हुए हैं, यानी किसी, आप क्वेश्चन सुनते रहना, किसी घड़ी में नौ बजकर बारह मिनट हुए हैं तो इसका दर्पण समय कितना होगा, यानी मिरर इमेज कितना बनेगा। अरे भाई इतना सिंपल तो है सर, ग्यारह साठ में से आपने कहा था रियल टाइम घटा देना, यही तो है, नौ बज के बारह मिनट, साठ में बारह घटाओ फोर्टी एट, ग्यारह में से नौ घटाओ दो, दो बज के अड़तालीस मिनट आंसर आ गया। कितना सिंपल है यार, बताओ, भटकते रहते हो, नहीं आता हमें। अब आधे लोग तो वो भी ले जाते हैं वहाँ शीशा आईना रखते हैं कि मतलब बहाने बनाते हैं कि हम लोग चलो शीशा लेके बाल बाल बनाएंगे, नहीं वो देखते हैं घड़ी में मैच करके, ठीक है, घड़ी लगाएंगे, ऐसे होता नहीं है वैसे, ये बहुत सिंपल है। दूसरा इसी प्रकार से आपको क्वेश्चन दे देगा, आपसे कहेगा कि टाइम बारह बज के पाँच मिनट हुआ है तो मिरर में क्या बचा है, कुछ भी बढ़ाते रहो, ठीक है। आपसे कहा कभी टाइम रियल टाइम बारह बज के पाँच मिनट हुआ है तो दर्पण में कितना बजेगा, यानी घड़ी में कितना, वो शीशे में कितना दिखेगा। हमेशा याद रखना एक चीज, हमेशा इसको ध्यान रखना, जब कभी बारह लिखा होगा ना इसको जीरो जीरो मानना, क्योंकि आप बारह बजे, जैसे आप लोग घड़ी में देखा होगा ना बारह बजे को जीरो जीरो लिखते हैं, जीरो पाँच जीरो, तो इसको जीरो जीरो मानना बारह को, ठीक है। तो आपने क्या करना है, तुरंत ग्यारह साठ में से माइनस कर देना है बारह पाँच। अगर बारह लिखोगे तो ग्यारह से बड़ी वैल्यू हो जाएगी, आंसर आपका कंफ्यूज हो जाओगे, तो इसको जीरो जीरो कर देना है, ठीक है। बारह बजे को जीरो बोलना बोलते हैं और ये पाँच हो गया तो घटा दो, साठ में से पाँच घटा पचपन, ग्यारह में जीरो घटा ग्यारह ही रहा, तो ग्यारह बज के पचपन मिनट आंसर आपका आ जाएगा। देखो कितना सिंपल है, आया नहीं आया, बहुत सिंपल है, इस प्रकार से आपको करना है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन आपका इसी तरीके से बताता हूं, आप ऐसे ही कर देना इसको जो भी आएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा, आपसे क्वेश्चन क्या पूछा, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। आपसे ये कहा एक मतलब टाइम है वो मिरर में दो बज के अड़तालीस मिनट हो रहे हैं, यानी दर्पण में आपके मतलब रियल टाइम कुछ भी लिख लो आप, एक रियल टाइम लिखो या कुछ करो, जैसे भी करते हो, मतलब एक टाइम है जो कि दो बज के अड़तालीस मिनट हुआ है, रियल टाइम लिख लो, घड़ी में रियल टाइम दो बज के अड़तालीस मिनट हुआ है। इसके सामने एक दर्पण रखिए गएगा, यानी इसके सामने एक दर्पण है, यानी शीशा है।
उसके सामने एक और दर्पण है, इस दर्पण के सामने एक और दर्पण है, तो इस दर्पण में क्या टाइम होगा कहेगा, इस वाले दर्पण में, ठीक है, वहां कंफ्यूज मत करना। ये कह रहा है कि किसी घड़ी में दो बज के अड़तालीस मिनट हुए हैं, उसके सामने एक दर्पण रखा है तथा उसके सामने फिर एक दर्पण रखा है, तो अंतिम दर्पण में कितना बजा होगा ये पूछेगा। आप तो होशियार बच्चे हो, आपने कहा पहले दर्पण का निकाल लेता हूँ। आपने कहा ग्यारह, सर ने बताया था मुझे कि ये मतलब जो हम लोग टाइम को माइनस करते हैं, यानी ग्यारह साठ में से हम दो अड़तालीस माइनस कर देंगे, ठीक है, जीरो दो फोर एट घटा दो, साठ में अड़तालीस घटा बारह, ग्यारह में बचा दो, आपको बता देते क्या नौ बार, यानी यहाँ पे कितना बचा है नौ बज के बारह मिनट। अब वो कह रहा है इसके सामने फिर दर्पण रखा है, तो आप फिर इसको माइनस कर दो, आप क्या कर दोगे ग्यारह साठ में से नौ बार घटा दोगे, ग्यारह साठ में से नौ बार घट गया, साठ में से बारह घटा फोर्टी एट, ग्यारह में से नौ घटा आपका कितना आ जाएगा, ग्यारह में से जल्दी नौ घटा दो, दो बज के अड़तालीस मिनट, क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपका घड़ी की क्लास की पहली क्लास आपकी एंड होती है। एक क्लास और आएगी इसकी, उसमें क्वेश्चन भी करा दूंगा, उसके अलावा आपका पढ़ना ही नहीं है घड़ी में। समझ आया होगा तो बता देना कमेंट करके, नहीं आया होगा फिर कोई और क्लास देखेंगे, रीजनिंग बंद कर देंगे, जैसा भी होगा मुझे अवगत करा देना। फिर मिलते हैं आपके साथ अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए। Thank you, take care.